मौसम में छिपकली के छोटे छोटे बच्चे बहुत घूम रहे हैं। ये दूध पे अगर हमारा दूध खुला है, बर्तनों पे हर जगह मुँह मारते रहते हैं, तो इनसे कैसे बचा जाए फ्रेंड। फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। चाहे मौसम कैसा भी हो, उमस भरा हो या ठंड से या गर्मी से हम परेशान हों, पर हर मौसम में हमें कुछ काम करना ही पड़ता है पूरे घर का। साथ ही साथ कुछ समझदारी से भी काम करना पड़ता है। जैसे इस मौसम में छिपकली के छोटे छोटे बच्चे बहुत घूम रहे हैं। ये दूध पे अगर हमारा दूध खुला है, बर्तनों पे हर जगह मुंह मारते रहते हैं, तो इनसे कैसे बचा जाए फ्रेंड्स। तो चलिए हम पहली kitchen tips लेकर आए हैं। इसमें कैरी बैग को लेकर है फ्रेंड्स। सब्जियां वगैरह जब हम लाते हैं तो कैरी बैग में ऐसी गांठें लग जाती है कि जिसे हम खींच कर जब निकालते हैं तो कैरी बैग फट जाता है। तो हम क्या करें, कैरी बैग को फाड़ें ना, उसे थोड़ा सा ऐंठ लें और ऐंठने के बाद आसानी से खुल जाता है। दूसरी kitchen tips है फ्रेंड, नेनुआ हम ला रहे हैं बरसात के मौसम में, इस समय कीचड़, पानी, जम्स वगैरह बहुत रहते हैं। अगर हमारे पास समय नहीं है नमक और सिरके में भिगोने के लिए, तब हम बनाने से पहले उसे थोड़ा सा पानी से धो लें। धोने के बाद हम इसे गैस पे रख के थोड़ी देर गर्म कर लें ताकि जो जर्म्स वगैरह हों मर जाएं। उसके बाद फिर ठंडे पानी में इसे हमें धोना है। तो हम पहले इस तरह से गर्म करने के बाद ठंडे पानी में धो लिए फ्रेंड्स। और अब चलते हैं, हम अगला तरीका आपको बताएंगे कि कैसे हम नेनुआ को छीले कि हमारी वेस्टेज कम से कम हो। तो इस तरह की छिलनी से जब हम वेस्ट निकालते हैं फ्रेंड्स तो बहुत ज़्यादा निकल जाता है। पॉलीथीन में सब्जियों का वेस्ट ना रखकर आप किसी थाली या बर्तन में रखें जिससे अपने पौधों को आप ये वेस्ट दे सकें खाद के रूप में, या ऐसे ही ज़मीन में थोड़े दबा दें। फ्रेंड्स, हम अक्सर अपनी जितनी भी सब्जियां छिलते हैं उसे वापस फिर उसी बगीचे में डाल देते हैं, यानी सब्जी लाते हैं और खाते हैं, जो उसके छिलके होते हैं निकाल देते हैं। देखिए चाकू में इसका थोड़ा सा दाग लगा था फ्रेंड, चाकू हमने धुला नहीं था, भूल गए थे। नेनुआ छील लेने के बाद भी उसे एक बार धोना चाहिए, एक बार पहले फिर बाद में, क्योंकि जो हम छीलते हैं तो उसके ऊपर का छिलका कड़वा रहता है। अगर हम दोबारा नहीं धुलेंगे तो हमारी सब्जी कड़वी हो जाएगी। अगली kitchen tips है फ्रेंड, पहले हम इंडक्शन पर इस तरह से पानी गर्म कर लेते हैं और चना वगैरह अगर हम गर्म पानी में भी भिगोते हैं और खुले में भिगो देते हैं तो बहुत जल्दी हमारे चने फूलते नहीं, दो से तीन चार घंटे लग जाते हैं, यानी पानी ठंडा हो जाता है। तो हमारे पास इस तरह की बोतल हो तो इस पर हम धो लें। तो पहले मैंने चना धुला नहीं था, इसलिए थोड़ा सा हिलाकर ठंडा पानी डालकर अभी चना धुल ले रही हूँ और हमारे इंडक्शन पे पानी गर्म हो रहा है, बाद में उसे हम डाल देंगे। देखिए इस तरह से जितनी चना आपको भिगोने की ज़रूरत हो उतना चना आप इसमें डाल दें और फिर धो के उसके बाद फिर गर्म पानी डालने के बाद आप ढक्कन लगा दीजिए। देखेंगे आपका चना बहुत अच्छे से एक घंटे के अंदर ही फूल जाएगा। गर्मियां हैं तो हम किचन में रात में रहते हैं बहुत देर, तब रात को भिगोना भूल जाते हैं क्योंकि फ्रेंड बहुत ही ज़्यादा उमस है और उमस के साथ गर्मी भी है क्योंकि बारिश इस साल हो नहीं रही है फ्रेंड्स।
अगली kitchen tips है फ्रेंड्स, जब हम बर्तन वगैरह धुलते हैं तो इस तरह से उलट कर ढक्कन और cooker रख देते हैं, पर गर्मियाँ हों, उमस हो, जाड़े में ही छिपकली नहीं निकलती है, इतनी डेंजरस होती है फ्रेंड। छिपकली का थूक हुआ, बीट हुए, वो बाथरूम करती है, वो सब बहुत ही नुकसानदेह है, यानी डेथ भी हो सकती है और बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं। तो बर्तन को हम या तो ढक के बाहर ना रखें और रखना भी हो तो फ्रेंड किसी भी चीज़ से हम ढक दें, जैसे टब वगैरह के नीचे जितने बर्तन आए तो टब से ढक दें। तो देखिए प्रेशर cooker इतना बड़ा है कि टब से भी ढक नहीं पा रहा है फ्रेंड्स, तो उसका हैंडल तब हम क्या करें कि फ्रेंड्स इसे आप और किसी भी चीज़ से ढक सकते हैं, जैसे कपड़े से, कॉटन से दबाकर ढक दीजिए और ढकने पे बहुत ही आसानी से आपके पूरे बर्तन सेफ रहेंगे। अगर हो सके तो आप दुपट्टे नहीं तो थोड़े बेडशीट के टुकड़े करके ढक दीजिए। इसके अंदर फ्रेंड्स आप तवा भी ढककर रख सकते हैं और ये चीज़ें अगर एकदम ढक के आप दबा कर रख देंगे तो छिपकली या कॉकरोच वगैरह इसके नीचे बिल्कुल नहीं जाएंगे। मैं कॉकरोच वगैरह से भी बचने के लिए आपको एक kitchen tips दूंगी फ्रेंड। टिप्स हमारी है टिप्स हमारी है नैप्थलीन की गोलियों को लेके। हर किसी के घर में नैप्थलीन की गोली होती है, अगर ना हो तो आप बाज़ार से मंगा लें। इसकी जगह आप चाहें तो कपूर की गोलियां भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कपूर की गोली हो चाहे नैप्थलीन की गोली हो, ये कॉकरोच हो चाहे छिपकली हो, इन्हें बहुत बुरी लगती है और ये कतई हमारे घर में आते नहीं हैं। और फ्रेंड्स अगर आप इसे ओपन नहीं रखना चाहते तो आप इसे कपड़े में बांध कर रख लें, बच्चों से भी सेफ रहेगा गैस चूल्हे के नीचे। और इस तरह के कॉटन कपड़े में डालिए और उसके बाद रबर बैंड लगा दीजिए। आपके किचन से सीलन की स्मेल भी चली जाएगी, परमानेंट कोने कोने में इसे डाल दीजिए फ्रेंड्स। अक्सर जहाँ भी सीलन वगैरह होती है तो नैप्थलीन की गोली बहुत काम करती है। सिंक पाइप के निचले वाले हिस्से में भी डाल दीजिए तो ज़्यादा अच्छा होगा फ्रेंड्स। और उसके बाद जब मॉर्निंग हो जाए तब आप सारी गोलियों को अपने जो स्लैब पे किचन के उठा के एक डब्बे में ढककर रख लीजिए। और अब अगली kitchen tips है फ्रेंड, इसे हमें स्लैब को अच्छे से भी साफ भी करना होगा क्योंकि सब्जी वगैरह कभी-कभी या कोई चीज़ गिर जाती है। पहले इसे आप अच्छे से कपड़े से पोंछ लीजिए, उसके बाद फिर आप इस पर सिरका थोड़ा सा डालकर फिर से किचन स्लैब को पोंछ लीजिए। हो गया ना मज़ेदार सी टिप्स फ्रेंड। हम सभी के घर में इस तरह से सोडा रहता और ना भी रहे तो फ्रेंड आप हर महीने हाफ के जी सोडा लाकर अलग से रख लीजिए, जो कपड़े धोने के काम, सिंक धोने के काम और बहुत सी क्लीनिंग के काम भी आता है और ये बहुत सस्ता मिलता है फ्रेंड्स। तो इसे ले लीजिए। थोड़ा सा सोडा डाल दिया हमने और थोड़ा सा विनेगर फ्रेंड, ये दोनों डालने के बाद बिना साबुन या सर्फ के आप सिंक को एकदम अच्छे से चमका सकते हैं। और इस तरह से थोड़ा हमने सोडा डाला था, थोड़ा सा और डाल दे रहे हैं। और डालने के बाद इस स्क्रबर से इसे रगड़ दीजिए और रगड़ने के बाद पानी से धुल दीजिए। रात को चाहें तो आप इस तरह से रगड़ कर छोड़ भी सकते हैं और मॉर्निंग में पानी से धुल दीजिए।
और फिर फ्रेंड्स अगर ये पूरी तरह से आपने वॉश कर दिया इस पर तो इस तरह से, या आप चाहते हैं तो सिंक को अच्छे से पानी से धुल लीजिए। धुलने के बाद देखेंगे कि इसमें थोड़ा सा आप नेपथलिन की गोली डाल दीजिए फ्रेंड्स। बाथरूम में भी नेपथलिन की गोली ख़त्म हो गई थी तो बाथरूम में भी हम नेपथलिन की गोली डाल देते हैं। इसी तरह से फ्रेंड्स आप अपने लाइटर को, सीज़न ये बहुत ही ख़राब है, मॉइस्चर भरा और लाइटर बिल्कुल जलाने पे जलता नहीं है। लाइटर अंदर से देखिए कितना ज़्यादा गंदा, इसमें तेल वगैरह पूरा जाकर भट गया था। हमने बहुत दिन से, 2-3 महीने से इसे साफ़ नहीं किया था। फ़ौरन इसे लीजिए आप, थोड़ा सा पॉलीथिन वाला जो बैग आता है उसे काट लीजिए, उस पर थोड़ा सा डिटॉल लगाइए और, और उसके बाद इसे रगड़ रगड़ के साफ़ कीजिए। देखिए कितनी ज़्यादा गंदगी निकलती है। फिर फ्रेंड छिलनी थी, छिलनी हो या चाकू हो, कोई भी नोकीली चीज़ ले लीजिए या कैंची, उससे जो दरार है उसमें थोड़े से ऐसे आप स्क्रब कर दीजिए। उसके बाद ये पूरा पोर्शन निकल जाएगा। फिर इसी कपड़े में आप लगा लीजिए थोड़ा डिटॉल। डिटॉल बहुत ही ज़्यादा अच्छे से हमारे सारे चीज़ों को क्लीन कर देता है। और उसके बाद देखिए एकदम हाइजीनिक सा हमारा हो गया लाइटर। अब लाइटर को किसी धागे बांध कर ऊपर टांग देंगे फ्रेंड्स। हो गया ना मज़ेदार। इस तरह से फ्रेंड हम रात में जब कभी जाते हैं किचन में तो दूध गर्म करके थोड़ी सी गैपिंग में छोड़ देते हैं, तो ऐसा होता है कि दूध छोड़ देते हैं तो इसके अंदर छिपकली वगैरह आ जाती है। कुछ लोग तो जाली लगाकर फ्रेंड छोड़ देते हैं और आप जानते हैं जाली के ऊपर से वो पेशाब भी कर देती है और साथ ही साथ कभी-कभी बीट। तो सबसे अच्छा हो कि हैवी सा कपड़ा जाली पर से लगा दीजिए कॉटन का फ्रेंड्स, और ये अच्छे से इसके ऊपर से भाप निकल जाएगी। और थोड़ा सा एक पेपर रख दीजिए। पेपर रखने पे वो पेपर के ऊपर ही बीट करेगी अगर कहीं तो, वैसे हमेशा नहीं पर कभी संभावना तो आप पेपर उठाकर फेंक सकते हैं। फ्रेंड्स आपको हमारी ये kitchen tips कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मिल।